इस समय सितंबर का महिना चल रहा है हम आपको बताने जा रहे हैं कि सितंबर के महिने में कौन-कौन सी सब्जियों के खीती की जा सकती है सितंबर के महिने में हम आपको 7-8 सब्जियों के बारें बताएंगे जिसको किया जा सकता है जिसे करके अधिक से अधिक लाग को कमाया जा सकता है सितंबर के महीने के लाष्ट में टंप्रेचर कम हो जाता है रात को टंप्रेचर कम होता है और दिन में तो गर्मी होती है लेकिन रात में कम तापमान हो जाता है रात और दिन के तापमान में अंतर आ जाता है इसलिए हम सितंबर के महीने में सब्जियों की खेती करके लाखों रुपे कमा सकते हैं फोल गोभी की खेती सितंबर में फोल गोभी के अच्छे क्वाल्टी के बीच का हम सबसे पहले चैन करते हैं जब हम बीच का चैन कर लेते हैं तो उसके नर्सरी डाल लेते हैं जब nursery से plantation करते हैं तो इसमें पंगस की समस्या बहुत जादा आती है तो उसके पवध्य की जड़ों को हम क्या करते हैं सोधित कर लेते हैं ह पूर लब सोधित कर लेते हैं।कर इसमें कुछ कीटों की समस्या हो thank you अपने घर पर देशी और गायनिक केट नासक बनाते हैं और उसका छिरकाओ करते हैं जो मार्केट में जो राशानी के दवाईयां it्ती हैं यह केट नासक के या फंगि साइड मिलते हैं यह हमारे लिए बहुत नुक्सान दाइक होते हैं इसलिए हम आरगैनिक का ज्यादा से ज्यादा इस्तमाल करें तो ज्यादा अच्छा होगा हरी मिर्च की खेती क्या करते हैं इसमें सबसे अच्छे क्वालिटी के बीजों का चैन करते हैं उसकी नर्शरी डालते हैं जब नर्शर एक एकड़ खियत के लिए 150 ग्राम बीज़की आउसकता होती है उसके बाद पालक की खेती में खर्च ना के बराबर लगता है पालक की खेती में पानी के निकास की अच्छी बिवस्था होनी चाहिए क्योंकि पानी अगर भर जाता बरा होता है तो इसके लिए बहुत नुकसा करते हैं और खर्च बहुत कम लगता है इसलिए हमको फाइदा ज्यादा होता है उसके बाद गाजर की खेती करते हैं जिससे भी हमें बहुत फाइदा होता है यह जड़ जटम वाली फसले इन के लिए गहरी जुटाएगी हो सकता होती है हम कम से कम दो तीन बार कल्टी बेटर से तथा एक दो बार रोटा बेटर से जुताई करके मेटी को भुर्भुरा बना लेते हैं और इसमें गहरी जुताई की बहुत हो सकता होती है जितनी ही गहरी जुताई होगी इसकी जड़े बहुत नीचे तक जाएगी हमे रिड़ देखे जाता है इसलिए हमें चुकंदर की खेती करना भी फाइदे मंद होता है उसके बाद है सिम्ला मिर्च की खेती सिम्ला मिर्च सिमला मिर्च को कम से कम 6-7 महीने तक से हमें सिमला मिर्च मिलती रहती है इसलिए सिमला मिर्च की खेती करना बहुत ही फायदेमंद है उसके बाद है मतर की खेती मतर की खेती के बारे में हम सबसे पहले खेत की तयारी कैसे करते हैं बीज का चैन कैसे करते हैं और जुताई कैसे होती है उसके बाद इसमें कौन-कौन सी खाट डालते हैं कब इसमें दवा का चिड़काव करते हैं इसके इसको हम बिस्तार पूरवग इस पर एक बीडियो बना लिंक इसमें हमारे इसमें दिया गया है उसको देख करके आप मटर की खेती कर सकते हैं कि किसान भाईयों से अन्रोध है यद हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद